Hello friends, welcome back on your YouTube channel exam achievement. मैं करुणा इस यूट्यूब वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ ड्राइंग सब्जेक्ट की tgt pgt पोस्ट के लिए exam syllabus क्या रहता है। दोस्तों, हमारे सब्जेक्ट की पोस्ट अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम से निकाली जाती हैं। जैसे यूपी में चित्रकला के नाम से, दिल्ली में ड्राइंग या फिर फाइन आर्ट के नाम से, राजस्थान में स्कूल व्याख्याता के नाम से, लेकिन हमारा जो syllabus है वो सेम रहता है। तो अगर आप इस syllabus के अकॉर्डिंग तैयारी करते हैं तो आप tgt pgt पोस्ट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे इस syllabus के अकॉर्डिंग अगर आप तैयारी करेंगे तो, चाहे फिर वो केवीएस है, एनवीएस है, आरपीएससी है, यूपी है या फिर उत्तराखंड है या फिर अदर स्टेट क्यों नहीं है इंडिया की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अब syllabus की। Syllabus में जो सबसे पहले हमारा टॉपिक रहता है वो रहता है प्रागैतिहासिक कालीन कला। अच्छा ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर सिर्फ आपको syllabus का, आ, आ, जो, आ, मेन, आ, नाम है, मतलब उसके अंदर कई सारे पार्ट्स हैं, हर टॉपिक में बहुत सारे पार्ट्स हैं, ठीक है। मैं उनके बारे में यहाँ पे आपको नहीं बता रही हूँ, यहाँ पर सिर्फ मैं आपको बता रही हूँ, अ, चैप्टर वाइज। अ, जब हम, अ, इनमें से हर चैप्टर को स्टार्ट करेंगे तो उसके जो, अ, छोटे बड़े जितने भी टॉपिक या फिर प्लेसेस होंगे उन सबको हम कवर करते चलेंगे। तो सबसे पहला है हमारा प्रागैतिहासिक कालीन कला, जिसके, अ, मतलब यूपी में और राजस्थान में, मध्य प्रदेश में जितने भी, अ, अ, पढ़ेंगे हमारे प्लेसेस पढ़ेंगे उन सभी को हम रीड करेंगे जब हम प्रागैतिहासिक कालीन कला को पढ़ेंगे। सेकंड है हमारा सिंधु घाटी की सभ्यता और उसके अंदर कला। ये हमारा हिस्ट्री का भी टॉपिक हो जाता है। और जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस के जो कुछ क्वेश्चंस हमारे आते हैं उसके अंदर सिंधु घाटी से भी कुछ क्वेश्चंस हमें मिल जाते हैं करने के लिए। थर्ड है हमारा वैदिक कालीन कला। अच्छा, ये, अ, इस टॉपिक को अधिकतर छोड़ दिया जाता है, ये बहुत छोटा सा टॉपिक है जिसमें से एक दो क्वेश्चन आ ही जाता है, लेकिन इसको बहुत जल्दी से बहुत ज़्यादा से, आ, आ, नहीं कवर कराया जाता, मैंने देखा है। चौथा टॉपिक है हमारा मौर्य काल, शुंग काल, कुषाण काल और गुप्त काल के अंदर जो भी कला हमारी विकसित हुई है। उसके बाद हम पांचवें टॉपिक में आएंगे, अ, तो उसके अंदर हम सारी गुफाओं को जो जोगीमारा से लेकर के अजंता, बाघ, बदामी, सित्तनवासन, सिगिरिया, एलोरा, एलिफेंटा, इन सब के अंदर जो भी कला है, रंग है, जो भी इनकी विशेषताएं हैं, इनको हम पढ़ेंगे।
इसके बाद हमारा छठा चैप्टर आ जाएगा पाल अपभ्रंश राजस्थान। ये जो लघु चित्रकला हमारी शुरू हुई थी पाल अपभ्रंश से, और उसके बाद राजस्थानी, पहाड़ी, मुगल, दक्षिणी, कश्मीर और कंपनी शैली, जहाँ हमारी लघु चित्रकला का एक तरह से हम कहते हैं ठीक है एंड हो गया। तो इसके अंदर हम सारी शैलियों को एक साथ छठे चैप्टर में रीड करेंगे। इसके बाद हमारा सेवन चैप्टर हो जाएगा आधुनिक कला, जिसके जो शुरू होती है हमारी बंगाल शैली से। फिर बंगाल शैली के बाद वो जो छोटे छोटे से कलाकार समूह बन गए थे उनको हम इसके अंदर देखेंगे और इसी के अंदर हम जानेंगे वो जो कलाकार प्रभावित हो गए थे वादों से। वाद हम पढ़ते हैं किसमें, पाश्चात्य कला में पढ़ते हैं, लेकिन हमारे इंडियन आर्टिस्ट भी उनसे जो प्रभावित हुए थे उसको हम देखेंगे चैप्टर नंबर सेवन में। चैप्टर नंबर एट यहाँ पर आ जाता है आपका समकालीन कलाकार। समकालीन कलाकार मीन्स कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट, जो आ, हम सबके समय में हैं या कुछ समय पहले चले गए या हमारे समय में कार्यरत हैं। तो वे सभी चित्रकार, मूर्तिकार, ग्राफिक कलाकार या फिर आ, क्या है ये नया एडवर्टाइजमेंट आर्टिस्ट, इन सबको हम चैप्टर नंबर एट में पढ़ेंगे। दोस्तों सबसे लास्ट में हम करेंगे मंदिर वास्तुकला। हाँ, मंदिर वास्तुकला में फिर हम पूरा इंडिया के, जिसके अंदर उत्तर भारत के, दक्षिण भारत के, मध्य भारत के सभी मंदिर और उनकी विशेषताओं को हम नौ में रीड करेंगे। दसवां हम रखेंगे, देखो मैंने इसके अंदर मेंशन नहीं किया है, लेकिन दसवां चैप्टर हम रखेंगे मिसलेनियस का, जिसके अंदर हमारे बेसिक कुछ क्वेश्चंस होंगे जो कि प्राचीन कला पे बेस्ड रहेंगे, जिसके अंदर हमारा नाट्यशास्त्र वगैरह, सौंदर्य शास्त्र वगैरह इंक्लूड होगा। दोस्तों इसके बाद जब हमारी इंडियन आर्ट हम लोग कवर कर लेंगे, उसके बाद हम पाश्चात्य स्टार्ट करेंगे। तो मैं आप सभी से बस यही चाहती हूँ कि मेरे साथ आप बने रहें। बहुत अच्छे से हम आने वाली आगामी परीक्षाओं की तैयारी करेंगे। आपका और मेरा दोनों का सहयोग बना रहा तो हम ज़रूर अपनी परीक्षाओं पे विजय प्राप्त करेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।